हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 12th English का फ्लेमिंगो बुक से दूसरा चैप्टर Lost Spring, ठीक है, Stories of Stolen Childhood. इसके ऑथर है एनीस जंग, इनका नाम याद कर लीजिए। देखिए एनीस जंग जो है ना, इन्होंने एक बुक लिखा जिस बुक का नाम था Lost Spring Stories of Stolen Childhood, ठीक है। तो इसी बुक, बुक में से एक छोटा सा पार्ट जिसको एक्सर्प्ट बोलते हैं, ठीक है, छोटा सा पार्ट निकाल के ये स्टोरी में दिया हुआ है, ठीक है। ये स्टोरी का मेन थीम है कि हम समझेंगे कि कैसे दो चीज़ें, एक है poverty और दूसरा चीज़ है ट्रेडिशन। poverty का मतलब जानते ही हैं, काफ़ी ज़्यादा गरीबी, ट्रेडिशन का मतलब कोई चीज़ का परंपरा, ठीक है। तो ये दो चीज़ मिलकर कैसे एक बच्चे का लाइफ को बर्बाद करते हैं, वो चीज़ हम समझेंगे इस पूरे स्टोरी में, ठीक है। तो ये स्टोरी जो है वो दो पार्ट में दिया हुआ है। पहला पार्ट है ये, पहला पार्ट में मेनली, अ, जो मेन कैरेक्टर है वो है साहेब, और दूसरा पार्ट में मुकेश के बारे में कहानी है, ठीक है। चलिए पहले पार्ट से स्टार्ट करते हैं। लिखा है sometimes I find a rupee in a in the garbage, और ये इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है, मतलब ये किसी ने बोला है। तो ये जो यहाँ पे है, दो लोगों के बीच में डायलॉग चल रहा है, दो लोग बात कर रहे हैं, एक है हमारी ऑथर एनीस जंग और दूसरा एक साहेब नाम का बच्चा है, ठीक है। तो साहेब बोलता है कि कभी-कभी मुझे इस, आ, गार्बेज में, कूड़े में एक रुपए का नोट या फिर सिक्का भी मिल जाता है। Why do you do this? I asked Saheb, whom I encounter every morning scavenging for gold in the garbage dumps of my neighborhood. तो सीन कुछ ऐसा है कि हमारी जो ऑथर है एनीस जंग, उनके पड़ोस में गार्बेज डंप है, कूड़े का ढेर है, ठीक है। तो वो वहाँ पे देखती है कि अक्सर हर सुबह एक बच्चा आता है, साहेब नाम का लड़का, ठीक है। उस, तो वो साहेब से पूछती है कि तुम ये सब क्यों करते हो, ठीक है, इसके अलावा कोई और काम नहीं है क्या? अब इससे, इसके बाद यहाँ पे कुछ साहेब का बैकग्राउंड बताया हुआ है, ठीक है। बोला गया है कि साहेब काफ़ी लंबे समय पहले अपना घर छोड़ चुका है। उसका घर जो था वो बांग्लादेश का जो कैपिटल है ढाका, उसके हरे हरे मैदानों में उसका घर था, ठीक है। लेकिन साहेब को उसके घर के बारे में not even a distant memory, मतलब एकदम ही याद नहीं है, वो कम्प्लीटली भूल चुका है, ठीक है। वो अपने घर, घर को, घर कैसा था क्या था भूल गया है, ठीक है। साहेब की माँ जो है वो बोलती है कि एक बार क्या हुआ था कि स्ट्रॉम यानी तूफान आया हुआ था, इस तूफान से ने दो चीज़ डिस्ट्रॉय कर दिया। एक था ग्रीन फील्ड, ग्रीन फील्ड बोलने का मतलब है जहाँ पे फसल उगाया गया हो, ठीक है, सारे फसल बर्बाद हो गए और उनका घर भी बर्बाद हो गया, ठीक है। दैट्स वाई दे लेफ्ट, उसलिए वो लोग अपना घर यानी ढाका छोड़ दिए और वो अब एक बड़े शहर में आ चुके हैं। आगे चल के हमें पता चलेगा कौन से बड़े शहर में, ठीक है, India में आ चुके हैं। और ये लोग India में आके क्या करते हैं, लुकिंग फॉर गोल्ड, यानी कचरा चुनते हैं और कचरा में कोई भी वैल्यूएबल चीज़ मिल जाए उसी को ये लोग गोल्ड कह रहे हैं, ठीक है। और यही काम करते हैं वो लोग रैक पिकिंग का, और यहीं पे लोग रह रहे हैं, समझ गए।
तो वापस आते हैं कॉन्वर्सेशन में। यहाँ पे ऑथर जो है वो साहेब से पूछ रही होती है कि तुम ये क्यों करते हो, तो साहेब इसका जवाब देता है I have nothing else to do, मेरे पास कुछ और करने को है ही नहीं, ठीक है, इसलिए हम यही काम करते हैं। ही मटर धीरे से बोलता है लुकिंग अवे, और ऐसा बोलते बोलते वो अपना चेहरा एक तरफ घुमा लेता है। अब ये लाइन के ऊपर एक बार CBSE बोर्ड exam में क्वेश्चन आया था, ठीक है। ये जो साहिब का ये एक्टिविटी है कि वो बोलते बोलते अपना सिर उधर फेर लेता है, ये एक्टिविटी से क्या दर्शा रहा है? तो ये एक्टिविटी से ये हमें समझ पा रहा है कि साहिब जो है वो काफ़ी एम्बेरेस्ड फील कर रहा है, एम्बेरसमेंट फील कर रहा है, ठीक है। तो इतना ही आपको लिखना था, एम्बेरसमेंट वर्ड आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये exam अब में आया हुआ था, इसको याद रखिएगा। अभी आप सिर्फ समझते चलिए आराम से, ठीक है। आपको लास्ट में बता देंगे कि कहाँ से आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर प्रिपेयर करना है, और अगर आपको पता ही है पहले से आप कनेक्टेड है मेरे से तो आपको पता ही होगा कहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अभी आप शांति से स्टोरी को समझिए, ठीक है। तो ऑथर बोलती, तो साहिब यहाँ पे बोला कि मेरे पास कुछ और करने को नहीं है। इसका जवाब में ऑथर बोलती है कि गो टू स्कूल, तो स्कूल जाओ। जनरल रिप्लाई हर कोई बिना सोचे समझे बोल देता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑथर को भी ये बात रियलाइज होता है, इसलिए वो बोलती है कि आई से ग्लीबली, ग्लीबली मतलब कोई चीज़ को बक देना बिना कुछ सोचे समझे, ठीक है। Realising immediately how hollow the advice must sound, author को तुरंत ये रियलाइज होता है कि ये जो उन्होंने एडवाइस दिया कि स्कूल जाओ, ये एडवाइस कितना खोखला है, ठीक है। क्यों? क्योंकि there is no school in my neighbourhood. साहेब बोलता है कि मेरे पड़ोसी में कोई स्कूल ही नहीं है, ठीक है। जब वे लोग कोई एक स्कूल बनाएंगे तब हम जाएंगे। अब ये जो हम दे को यहाँ पे अंडरलाइन कर रखे हैं, इसके ऊपर भी एक बार आपके बोर्ड exam में क्वेश्चन आया हुआ है। exam में ये लाइन दे देंगे, बोलेंगे ये दे कौन, दे कौन है, कौन लोग स्कूल बनाएंगे, साहिब किसको रेफर कर रहा है। तो यहाँ पे द ऑफिशियल्स, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स है, उनको रेफर कर रहा है, ठीक है। ये एमसीक्यू के रूप में आया था। चलिए आगे देखिए। If I start a school will you come, I ask half joking. तो एनी जंग जो हमारी ऑथर है वो मजाक करते हुए बोलती है कि अगर मैं एक स्कूल बना दूँ तो क्या तुम आओगे? Yes he says smiling broadly, काफ़ी हंसते हुए बोलता है बिल्कुल। A few days later I see him running up to me, कुछ दिन बाद वो मेरे पास दौड़ते हुए आता है और पूछता है कि क्या आपका स्कूल रेडी हो गया? तो यहाँ तो हमारी ऑथर ने जोकिंगली मजाक करते हुए कह दिया था, लेकिन ये साहेब तो उसको सीरियसली ले लिया और पूछता है स्कूल बन गया क्या? तो हमारी ऑथर काफ़ी एम्बेरेस्ड फील करते हुए बोलती है कि एक स्कूल बनने में काफ़ी लंबा समय लगता है, ठीक है। ऑथर को ये बात रियलाइज़ करके काफ़ी एम्बेरसमेंट फील होता है कि उन्होंने एक ऐसा प्रॉमिस कर दिया जो कि नॉट मेंट, उन्होंने मजाक में बोला था, सीरियसली थोड़ी बोला था, ठीक है। लेकिन ऑथर बोलती है कि ऐसे प्रॉमिसेस इन जैसे बच्चों के लिए कई सारे ऐसे झूठे वादे किए गए हैं, ठीक है। In in his bleak world, इस उनके अंधकार जीवन में ऐसे प्रॉमिसेस बहुत आए हैं, बहुत गए हैं, तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है साहेब को, ठीक है।
After months of knowing him, कई महीने हो गए उसको जानने के बाद, I ask him his name, मैंने उससे उसका नाम पूछा कि बच्चे तुम्हारा नाम क्या है। साहिब आलम, ही अनाउंसेस, वो अनाउंसमेंट करते हुए मानो बोलता है कि मेरा नाम साहिब आलम है, ठीक है, शॉर्ट में साहिब। तो ये नाम तो काफ़ी ग्रैंड है, ठीक है। He does not know what it means, Sahib को मालूम नहीं है कि उसके नाम का मतलब क्या है। अगर उसे पता चल जाए कि उसके नाम का मतलब है लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स, ठीक है, साहिब आलम का मतलब है यूनिवर्स का राजा, ठीक है, तो उसको ये चीज़ विश्वास होने में काफ़ी मुश्किल होगा, क्योंकि वो तो वो तो कचरा चुनता है और फिर नाम ऐसा काफ़ी शाही नाम है, ठीक है, उसको विश्वास नहीं होगा। तो वो इस चीज़ को लेके काफ़ी अनअवेयर है, ठीक है। वो हर रास्ते में रोम यानी भटकता रहता है अपने दोस्तों के साथ, और उनके सारे जो दोस्त दोस्त है सभी बेयर फुट रहते हैं, मतलब किसी का पैर में चप्पल जूता नहीं है, खाली पैर नंगे पैर घूमते रहते हैं, ठीक है। मानो वो हर सुबह निकलते हैं और दोपहर होते होते गायब हो जाते हैं, ठीक है, बर्ड्स की तरह, ठीक है। Over the months I have come to recognise each of them, और कुछ महीनों में मैं सबको पहचानना शुरू कर दी, ऑथर बताती है, ठीक है। एक दिन क्या है कि ये क्या होता है कि जो हमारी ऑथर है एनी जंग, वो एक किसी एक बच्चे से पूछती है, साहिब से नहीं, कोई एक बच्चे से पूछती है इन्हीं झुंड में से, ठीक है, पूछती है कि अरे तुम लोग चप्पल क्यों नहीं पहनते हो, ठीक है। My mother didn't bring them down from the shelf, he answer simply. तो वो बच्चा जवाब देता है कि मेरी मम्मी शेल्फ से चप्पल उतार के देती ही नहीं है, इसलिए नहीं पहनते हैं। अनदर, एक दूसरा बच्चा बोलता है कि अगर उसकी मम्मी उसे चप्पल उतार के दे भी देगी ना तो वो क्या करेगा, फेंक देगा, ठीक है। वो बच्चा जवाब देता है, दूसरा बच्चा, ठीक है। वो दूसरा बच्चा खुद एक ऐसा शूज़ पहना हुआ था, पहना हुआ होता है जो कि मैच नहीं कर रहे हैं, मतलब एक पैर में कोई और टाइप का शू, दूसरे में कोई और टाइप का शू, ठीक है। When I comment on it he shuffles his feet and says nothing. जब ऑथर कमेंट कर दिया कि अरे तुमने तो अनमैच शू पहन के रखा हुआ है, तो वो ये सुन के वो बच्चा जो है काफ़ी शर्मा जाता है और अपने पैर को छिपाने की कोशिश करता है, ठीक है, और नथिंग, सेज नथिंग, कुछ नहीं बोलता है। फिर एक तीसरा बच्चा है, ठीक है, वो बोलता है कि I want shoes, मुझे तो जूता ही चाहिए, इसलिए हम चप्पल नहीं पहनते हैं, ठीक है। Who has never who has never owned a pair on his life, उसके पूरे जीवन में उसने जूता तक नहीं पहना हुआ है, ठीक है, काफ़ी बुरा हालत है इन लोगों का, ठीक है। Travelling across the country I have seen children walking barefoot in cities on village road. तो हमारी जो ऑथर है उन्होंने पूरा इंडिया घूमा है, ठीक है, और वो नोटिस की है कि यहाँ के जो बच्चे हैं वो नंगे पैर ही घूमते हैं, चाहे वो शहर के बाद बच्चे हो या फिर विलेजेस के बच्चे हो, ठीक है। It is not lack of money, ऐसा लगता है कि आ, पैसा का कमी नहीं है, but a tradition to stay barefoot is one explanation. जब हम पूछते हैं लोगों से तो लोग ये एक्सप्लेनेशन देते हैं कि ये पैसा की कमी के कारण जूते नहीं पहनते, जूते चप्पल इसलिए नहीं पहन रहे, ये चप्पल जूते चप्पल इसलिए नहीं पहन रहे क्योंकि यहाँ पे ट्रेडिशन है नंगे पैर घूमना, ठीक है, ये एक एक्सप्लेनेशन आता है लोगों की तरफ से।
I wonder if this is only an excuse to explain away a perpetual state of poverty. और हमारी ऑथर सोचती है कि ये तो सिर्फ एक बहाना है कि ये हमारा ट्रेडिशन है नंगे पैर रहने का, ठीक है। असली रीज़न तो क्या है, poverty के कारण तुम लोग अफोर्ड ही नहीं कर सकते, इसलिए तुम लोग चप्पल जूता नहीं पहनते हो। ये बात आ, हमारी जो ऑथर है एनी जंग वो सोचती है, ठीक है। या तो समझ में आ रहा है, चलिए आगे बढ़ते हैं। I remember a story a man from Udupi once told me. अब हमारी जो ऑथर है एनी जंग, उनको एक स्टोरी याद आता है। ये स्टोरी जो है, एक मैन था उडुपी से, वो मैन ऑथर को बोला हुआ था, ठीक है। स्टोरी ऐसा था कि as a young boy he would go to school past an old temple where his father was a priest. ये जो मैन था उडुपी का, वो बचपन में क्या करता था, एक स्कूल में जाता था, ठीक है। वो स्कूल एक ओल्ड टेम्पल को क्रॉस करके था, मतलब पहले ओल्ड टेम्पल आता था रास्ते में, उसके बाद स्कूल आता था, ठीक है। और इसी टेम्पल में उसके पिताजी पुजारी थे, ठीक है। He would stop briefly at the temple and pray for a pair of shoe. तो ये जो मैन था जब छोटा था, वो थोड़ी देर के लिए टेम्पल में रुकता था और क्या करता था, प्रे करता था कि उसको कहीं से भी एक पेयर ऑफ शू मिल जाए, जूते का जोड़ा मिल जाए, ठीक है। और तीस साल बाद I visited his town and and the temple where which was now drowned in an air of air of desolation. अब तीस साल बाद जो हमारी ऑथर है वापस उस टाउन को विजिट करती है और टेम्पल को विजिट करती है, जिस टाउन का माहौल काफ़ी क्या था, डेसोलेशन, काफ़ी लगभग निराश सा लग रहा था वहाँ पे, ठीक है। इन द बैकयार्ड, टेम्पल का जो पीछे का एरिया था, ठीक है, where live the new priest, अब वहाँ पे एक नया पुजारी आ चुका था। There were red and white plastic chairs, उस बैकयार्ड में लाल रंग के सफ़ेद रंग के प्लास्टिक के चेयर रखे हुए थे। एक छोटा सा बच्चा आता है, ड्रेस्ड इन ग्रे यूनिफॉर्म पहना हुआ था, ठीक है, और सॉक्स भी पहना हुआ है, जूता भी पहना हुआ है। अराइव्ड पैंटिंग, काफ़ी हाँफते हुए वहाँ पे आता है और अपने स्कूल बैग को फेंक देता है एक फोल्डिंग बेड पे, खटिया पे फेंक देता है, ठीक है। Looking at the boy, I remember the prayer another boy had made to the goddesses, to the goddess when he had finally got a pair of shoes. Let me never lose them. अब ये क्या यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए, ऑथर जो है वो तीस साल बाद वापस इस लैंड पे आई हुई है ना, तो देख रही है कि इस बच्चे को देख के, जो बच्चा काफ़ी हाँफते हुए आता है, जूता मोजा पहना हुआ है, ग्रे यूनिफॉर्म पहना हुआ है, स्कूल बैग को एक फोल्डिंग बैग पे फेंक दिया, तो इस बच्चे को देख के राइटर को दूसरे बच्चे का याद आ जाता है, मतलब इस मैन का याद आ जाता है जो मैन अक्सर उस टेम्पल में आके प्रेयर करता था कि उसे एक पेयर ऑफ शू मिल जाए, ठीक है। तो ये मैन ये प्रेयर के साथ साथ एक नया जूता मिलने के साथ साथ जब उसे नया जूता मिल गया था इस मैन को, तो ये मैन एक चीज़ और प्रे किया था। वो प्रे प्रेयर ये था कि ये जूता कभी मेरे से खोए ना, let me never lose them, ठीक है। तो राइटर को ये बात याद आता है, समझे। अनदर बॉय समझ रहे हैं, अनदर बॉय कौन है, वही मैन फ्रॉम यूडीपी जो अक्सर ये प्रे करता है कि मुझे कहीं से भी एक जूता ला के दो, ठीक है।
The goddesses the goddess had granted his prayer. अब आज का सिचुएशन देख के मुझे लग रहा है कि देवी माँ ने उनका प्रेयर सुन लिया है। Young boys like the son of the priest now wore shoes. आजकल पुजारी के जो बच्चे हैं वो अब जूते पहनने लगे हैं। But many others like the rag pickers in my neighbourhood remain shoeless. लेकिन अभी भी कई सारे ऐसे बच्चे हैं जैसे कि मेरे पड़ोस के जो रैग पिकर्स है, जो कचरे चुनते हैं, वो अभी भी शूलेस है, उनको अभी भी जूता नहीं मिला है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब ये आपको काफ़ी अटपटा लगा होगा, ये कहाँ से आ गया स्टोरी का बीच में ये पैरा, ठीक है। तो अब आपको पहले ही बता दिए कि ये राइटर ने एक पूरा बुक लिखा है, Lost Spring Stories of Stolen Childhood. उस बुक का छोटा सा एक्सर्प्ट यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, C E R P T excerpt दिया हुआ है, उसलिए आपको ये थोड़ा अजीब लग रहा है, कहीं से काट छाट के ये पैरा ढुका दिया है यहाँ पे, समझे। चलिए वापस आते हैं। My acquaintance with the barefoot rag pickers lead me to Seemapuri, a place on the periphery of Delhi, yet miles away from it metamorphically. तो जो हमारी ऑथर है उनका तो जान पहचान हो जाता है इन रैग पिकर्स के साथ, बेयर फुट रैग पिकर्स के साथ। इन जान पहचान के कारण जो हमारी ऑथर है वो अब कहाँ विजिट करती है, सीमापुरी विजिट करती है। सीमापुरी दिल्ली के काफ़ी करीब है, लेकिन अगर हम मेटामॉर्फिकली बात करें, सिम्बॉलिकली बात करें, तो वो दिल्ली से काफ़ी दूर है डेवलपमेंट के सेंस में, ठीक है। ज्योग्राफिकली काफ़ी करीब है, डिस्टेंस काफ़ी कम है दोनों के बीच में, लेकिन डेवलपमेंट के रूप में बात करें तो दोनों में काफ़ी ज़मीन आसमान का फ़र्क है, दिल्ली और सीमापुरी में, समझे। तो हमारी ऑथर सीमापुरी जाती है। Those who live here are squatters who came from Bangladesh back in 1971. हुआ क्या था कि बांग्लादेश 1971 में आज़ाद हुआ था पाकिस्तान से। बांग्लादेश को 1971 में इंडिपेंडेंस मिला था, ठीक है, पाकिस्तान से। तो बांग्लादेश से कई सारे लोग India में आ गए थे रोज़गार की तलाश में। तो ये लोग India के तो रेसिडेंट्स नहीं है ना, India के रेसिडेंट नहीं है, इनका अपना यहाँ पे ज़मीन उमीन नहीं है। ये लोग जहाँ भी खाली जगह मिलता है वहाँ पे टेंट वेंट लगा के रहने लगते हैं। तो ऐसे लोगों को स्क्वाटर्स बोलते हैं, ठीक है। तो सीमापुरी में ऐसे ही स्क्वाटर्स बहुत सारे हैं। Saheb family is among them. तो साहिब का भी फैमिली उसी में से एक है। इसका मतलब साहिब अब कहाँ पे रह रहा है, सीमापुरी में रह रहा है, समझे कि नहीं। सीमापुरी जब ये लोग 1971 में ये स्क्वाटर्स लोग सीमापुरी आए हुए थे, तब सीमापुरी काफ़ी वाइल्डरनेस, जंगली जगह था, ठीक है, मतलब जंगल वंगल ज़्यादा था, लोग ज़्यादा रहते नहीं थे। आज भी जंगली है, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि ये आज खाली नहीं है, यहाँ पे काफ़ी सारे स्क्वाटर्स रहने लगे हैं, ठीक है। घर किस टाइप के हैं देखिए, तो मिट्टी के बने हुए घर हैं, टीन के रूफ या फिर टरपॉलिन तिरपाल के रूफ लगे हुए हैं। कोई सीवेज सिस्टम नहीं है, टॉयलेट वर्क है कैसे जाएगा पता नहीं, ठीक है। सेफ्टी टैंक नहीं बना हुआ है, ड्रेनेज का सिस्टम नहीं है, रनिंग वाटर नहीं है। इतना चीज़, इतना बुरा हालत में भी सौ हज़ार, सॉरी टेन थाउजेंड रैग पिकर्स रह रहे हैं, ठीक है।
They have lived here for more than thirty years, तो लगभग तीस साल ये लोग यहाँ पर रह चुके हैं विदाउट एन आइडेंटिटी, कोई एक आइडेंटिटी पहचान नहीं है इनका, इनके पास पहचान पत्र नहीं है विदाउट परमिट, क्योंकि ये लोग बिना परमिशन के इंडिया में आ चुके हैं। लेकिन इनके पास रेशन कार्ड है जिसके कारण ये लोग का नाम वोटर लिस्ट में आ चुका है। इनके पास वोटर आईडी कार्ड है, रेशन कार्ड है, ठीक है, और इसके कारण ये लोग कुछ ग्रेन भी खरीद पाते हैं इंडिया में, समझे। अब ऐसे देखा जाए तो वोटर कार्ड भी, वोटर कार्ड भी एक आइडेंटिटी कार्ड है, ठीक है, लेकिन पता नहीं क्यों यहाँ पे लिखा हुआ है ऐसे कि कोई आइडेंटिटी नहीं है, पहचान नहीं है इनका, लेकिन इनके पास राशन कार्ड है और वोटर लिस्ट में इनका नाम है, ठीक है, मतलब ये लोग वोट तो देते हैं, राशन भी खाते हैं, ठीक है। Food is more important for survival than an identity. बोला जा रहा है कि पहचान के लेके क्या करेंगे, खाना मिल गया वही बहुत है, राशन कार्ड तो है इनके पास, ठीक है। If at the end of the day we can feed our families and go to bed without an aching stomach, we would rather live here than in the fields that gave us no grain. बोला जा रहा है कि अगर हम यहाँ पर रह रहे हैं और दिन के अंत में अगर हम अपने परिवार को खाना खिला पा रहे और बिस्तर में सो पा रहे हैं खाली पेट, मतलब बिना खाली पेट अगर हम बिस्तर में सो पा रहे हैं, तो हम यहीं पर रहेंगे। हम अपने फील्ड को क्यों विजिट करें, मतलब बांग्लादेश क्यों जाए जहाँ पे कोई फसल नहीं उगता है, ठीक है। ये बात कौन बोलते हैं, एक ग्रुप ऑफ वुमेन बोलती है इन टैटर्ड साड़ी, फटे हुए साड़ी पहन, साड़ी पहने हुए वो लोग, और ये बात बोलते हैं, ठीक है, ऑथर को। When I asked them why they left their beautiful land of green field and rivers, जब ऑथर इनसे पूछती है कि तुम लोग अपना घर छोड़ के यहाँ पे क्यों आए हो, तो ये लोग ये रीज़न देती है क्योंकि यहाँ पे हमें खाना मिलता है, ठीक है। Wherever they find food, जहाँ पे भी इन लोग इनको खाना मिल जाए तो ये लोग वहीं पे टेंट लगा देते हैं और यही उनका टेम्प्रोरी घर बन जाता है। बच्चे यहीं पे बड़े होते हैं और इसी सर्वाइवल के जंग में पेरेंट्स का पार्टनर बन जाते हैं, ठीक है। और सीमापुरी में अगर आपको सर्वाइव करना है मतलब आपको क्या करना पड़ेगा, रैक पिकिंग करना पड़ेगा, कचरा चुनना पड़ेगा, ठीक है, मतलब कचरा में से वैल्यूएबल सामान चुनना पड़ेगा, चाहे वो प्लास्टिक का बोतल हो, जो भी हो। तो कई सालों के बाद, ठीक है, कई साल ये सब काम करने का बाद लग रहा है कि कचरा जो पिकिंग, ये जो काम है ना रैक पिकिंग करने का, ये मानो एक फाइन आर्ट बन गया वो, मतलब ये कचरे में से कोई वैल्यूएबल चीज़ निकालना ये एक स्किल हो गया है, ठीक है, इन लोगों के लिए। इनके लिए कचरा कचरा नहीं है, इनके लिए कचरा गोल्ड है, ठीक है। ये क्योंकि इसी, इसी कचरे के बदौलत उन्हें डेली का रोटी मिलता है, आ, सिर के ऊपर एक छत मिलता है, ठीक है, भले ही वो छत लीकिंग ही क्यों ना हो, पानी क्यों ना छूता हो, लेकिन वो छत तो है, ठीक है। लेकिन एक बच्चों के बच्चे के लिए तो ये उससे भी ज़्यादा है, ठीक है। साहेब बोलता है कि कभी-कभी मुझे तो एक रुपये भी मिल जाता है और इवन अ टेन रुपी नोट, कभी-कभी दस रुपये का नोट भी मिल जाता है। ये पता है, ये लाइन स्टार्टिंग में दिया हुआ था, ठीक है। ये बात साहेब बोलता है ऑथर को, और ये बोलते हुए उसका आंखों में एक अलग टाइप का चमक दिखता है, ठीक है।
तो ऑथर यहाँ पे बोलती है कि जब आपको गार्बेज में एक अगर चांदी का सिक्का मिल जाए तो आप सेटिस्फाई होकर छोड़ नहीं देंगे। स्काउरेंजिंग मतलब ढूंढना और कचरा चुनना आप बंद नहीं करेंगे, बल्कि आप और ध्यान से और एनर्जी के साथ कचरा चुनेंगे, क्योंकि आपको ये होप रहेगा कि कुछ और भी मिल जाए, ठीक है। तो ऐसा लग रहा था कि सीमापुरी के जो बच्चे हैं इनके लिए गार्बेज का मतलब कुछ और ही है, ठीक है, और पेरेंट्स के लिए गार्बेज का मतलब कुछ और ही है। यहाँ पे बच्चों के लिए गार्बेज का मतलब एक रहस्य है, एक वंडर है कि यहाँ पे पता नहीं क्या सरप्राइज मिल जाए, ठीक है। और एल्डर्स यानी पेरेंट्स के लिए गार्बेज का मतलब क्या है, ये एक मीन्स ऑफ सर्वाइवल है, इनसे इनको ब्रेड मिलता है, हेड के ऊपर रूफ मिलता है, ठीक है। चलिए फिर एक सुबह क्या होता है कि ठंडी की सुबह रहता है, मतलब ठंड का सुबह रहता है। ऑथर जो है वो साहेब को देखती है, साहेब कहाँ खड़ा है, ऑथर के पड़ोस में ही एक क्लब है, ठीक है, जहाँ पे कुछ यंग मैन, दो यंग मैन वाइट कपड़े पहने हुए थे और टेनिस खेल रहे थे, ठीक है। तो उसी क्लब के जो फेंस गेट था, गेट पे खड़ा होकर साहेब देख रहा था इस टेनिस गेम को। आई लाइक द गेम, और देखते हुए बोलता है कि मुझे ये गेम काफ़ी पसंद है, और काफ़ी वो कंटेंट ये सेटिस्फाइड है इस गेम को देखते हुए, ठीक है। I go inside when no one is around, he admit. Sahib ये एडमिट करता है, मतलब ऑथर से बोलता है कि मैं अंदर तब जाता हूँ जब अंदर कोई नहीं रहता है। जो गेट कीपर है, जो गार्ड है, वो मुझे वहाँ पे झूला भी झूलने, झूलने देता है, ठीक है। Saheb too is wearing tennis shoes, और आज तो एक अजीब बात यह भी है कि साहिब भी जूता पहना हुआ था, भले इस डायग्राम में तो खाली पैर ही है, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है कि वो टेनिस शू आज पहना हुआ था, जो कि काफ़ी अजीब से दिख रहे थे उसके डिसकलर्ड शर्ट और शॉर्ट्स पे। जो वो हाफ पैंट पहना हुआ था, जो शर्ट पहना हुआ था, तो काफ़ी पुराने फटे चीटे थे, उस पर उसने ये टेनिस शू पहन लिया था। अब आप सोच रहे होंगे कि ये गरीब बच्चे के पास, साहिब के पास ये टेनिस शू आया कहाँ से, क्या इसने चोरी किया क्या? चलिए देखते हैं। साहिब यहाँ पे बोलता है कि someone gave them to me, he says in a manner of explanation. मानो वो एक्सप्लेन करते हुए बोलता है कि किसी ने मुझे ये दिया है, मतलब किसी ने साहिब को जूते दिए हैं, ठीक है। The fact that they are discarded shoes of some rich boy who perhaps refused to wear them because of a hole in one of them does not bother him. अब हमें समझ में आया कि एक रिच बॉय था, रिच बॉय ने उस शू को डिस्कार्ड कर दिया, ठीक है, इसलिए डिस्कार्ड, इसलिए रिफ्यूज़ कर दिया पहनने से, क्योंकि उसमें से एक जूते में क्या था, होल था, ठीक है, इसलिए उस रिच बॉय ने ये जूता फेंक दिया, मतलब ये जूता साहिब ने ले लिया, ठीक है, और ये, ये जूता पहन के काफ़ी खुश है, समझ रहे हैं। और ये इस बात से साहिब को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि ये रिच बॉय ने फेंका हुआ जूता उसने पहना है, ठीक है, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
क्योंकि साहेब एक ऐसा लड़का है जो अपने पूरे लाइफ बेयर फुट नंगे पैर घूमता रहा है, तो उसके लिए एक जूता मिल जाना, भले ही उसमें एक होल क्यों ना हो, उसके लिए तो ये क्या है, like a dream come true, उसका सपना मानो सच सच हो गया हो ऐसा जूता पहन के। समझ रहे हैं आज भी कैसे कैसे लोग रह रहे हैं। अब आप क्या दोष देंगे, इसका किस्मत ही बुरा है, ठीक है, कि ये ऐसे माहौल में पैदा हो गया। But the game he is watching so intently is out of his reach. लेकिन वो गेम यानी जो टेनिस गेम वो कितने ध्यान से जो देख रहा था, ये उसके पहुंच के बाहर है, जो भले ही वो जूता क्यों ना पहन के आया वो, समझ रहे। This morning Saheb is on his way to the milk booth. अब उस उस दिन क्या हुआ था, साहेब ठीक है कहाँ जा रहा था, एक मिल्क बूथ में जा रहा था जहाँ पे दूध मिलता है, ठीक है। और वो अपने हाथ में स्टील कैनिस्टर लिया हुआ था, स्टील का केन लिया हुआ था, समझ रहे, इसमें दूध था, ठीक है। और साहेब बोलता है कि I now work in work in a tea stall down the road, he says pointing in the distance. वो हाथ से इशारा करते हुए बोलता है कि मैं उस चाय दुकान में काम करता हूँ, ठीक है। और चाय दुकान में वो स्टील के कैनिस्टर में दूध लेके जा रहा था, ठीक है। I am paid eighty eight hundred rupees and all my bill. Saheb बोलता है कि मुझे आठ सौ रुपये मिलता है खिला पिला के, ठीक है, दो टाइम का खाना और आठ सौ रुपये मिलता है। Does he like the job I ask. Author पूछती है साहेब से कि क्या तुमको ये जॉब पसंद आ रहा है। पहले साहेब का जॉब क्या था, रैक पिकिंग करना, कचरा चुनना। अब साहेब एक चाय दुकान में काम करता है, तो क्या ये नया काम उसको पसंद आ रहा है क्या? तो ये क्वेश्चन सुन के ही साहेब का फेस जो था has lost the care free look. Saheb का जो चेहरा था वो अचानक से मुरझा गया। पहले साहेब भले ही कचरा चुनता था लेकिन वो काफ़ी केयर फ्री था, किसी के अंडर नहीं था। कचरा अच्छा मिला तो खाएगा, कचरा नहीं मिला तो मतलब कुछ वैल्यूएबल चीज़ नहीं मिला तो वो नहीं खाएगा, भूखा सो जाएगा। लेकिन वो अपना मालिक खुद था उस समय में। लेकिन आज के टाइम पे वो एक टी स्टॉल में काम कर रहा है, वो फ्रीडम खो चुका है वो, ठीक है, उसको कुछ काम करना ही पड़ेगा ऐसा कुछ था। The steel canister seems heavier than the plastic bag plastic bag he would carry so lightly over his shoulder. बोला हुआ है कि जो स्टील कैनिस्टर है वो उसके कंधों पे ज़्यादा भारी लग रहा है उस प्लास्टिक बैग के मुकाबले, जो प्लास्टिक बैग वो काफ़ी आराम से अपने शोल्डर पे कैरी किया करता था, क्योंकि ये प्लास्टिक बैग मैंने ये जो कचरा चुनने वाला जो बैग था वो उसका था, द बैग वॉज his. लेकिन आज जो वो कैनिस्टर कैरी कर रहा है, ये कैनिस्टर उस मैन को बिलोंग करता है जो कि टी शॉप का मालिक है। Saheb is no longer his own master. Saheb अब अपना मालिक नहीं रहा है, ठीक है, वो किसी और का गुलाम बन चुका है, समझे कि नहीं? तो इसी के साथ ये पहला पार्ट एंड हो जाता है। काफ़ी अच्छा था, उम्मीद करता है आपको इसमें कुछ सीखने को भी मिला होगा। आपके घर में तो आपको सब चीज़ मिल रहा होगा, रेडी खाना, कपड़ा सब चीज़ मिल रहा होगा, तभी भी आप हो सकता है दुखी हो, कंप्लेन कर रहे हो कि अरे मेरे लाइफ में कितना टेंशन है, दुख है, ठीक है। लेकिन अगर आप इन सब बच्चों को देखें तो लगेगा कि हम लोग तो काफ़ी खुशनसीब है, यानी कि हम खुद भी, ठीक है, कि हम लोग को चलो ऐसा दिन नहीं देखना पड़ा, इतना स्ट्रगल नहीं करना पड़ा, कम से कम हम लोगों के माँ बाप ने पढ़ा तो दिया एटलीस्ट, ठीक है। चलिए।
इस मामले में हम लोग काफ़ी लकी है। अब है दूसरा part, I want to drive a car. अब ये स्टोरी है मुकेश के बारे में, दूसरा पार्ट, ठीक है। मुकेश नाम का एक लड़का है, वो बोलता है कि insist on being his own master. Mukesh का मन है कि वो अपना मास्टर खुद बनेगा, इसी को कंटिन्यू किया गया है, ठीक है। क्योंकि साहेब, इसका कहानी तो ख़त्म हो गया ना, साहेब अपना मास्टर अब नहीं रहा था, ये कहानी भूल जाइए। अब मुकेश पे आइए। मुकेश बोलता है कि मुझे अपना मास्टर खुद बनना है, ठीक है। और वो बोलता है कि मैं एक मोटर मैकेनिक बनूंगा। ही अनाउंसेस, अनाउंस करते हुए बोलता है कि मुझे क्या बनना है, मोटर मैकेनिक बनना है, ठीक है। Do you know anything about cars, I ask. Author उससे पूछती है कि क्या तुमको कार के बारे में कुछ मालूम है? तो मुकेश जवाब देता है कि मैं पहले कार चलाना सीखूंगा, ठीक है। और एकदम ऑथर के आंखों में आँख, आंखों में आँख डालकर बात करता है ये, मतलब काफ़ी कॉन्फिडेंस के साथ बोलता है कि आ, मैं, मुझे बनना ही है motor mechanic. His dreams looks like a mirage amidst the dust of street that fill his town Firozabad, famous for its bangles. अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, देखिए मुकेश का जो ड्रीम है, ड्रीम क्या है, एक मोटर मैकेनिक बनना। ये ड्रीम एक मिराज की तरह है। मिराज क्या होता है, एक ऑप्टिक, ऑप्टिकल फेनोमेनन है, मतलब कोई भी डेजर्ट एरिया है जब काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है और अगर आप यहाँ से जा रहे हैं तो आपको ऐसा लगेगा, ऐसा इल्यूजन होगा कि यहाँ पे पानी है, ठीक है, कुछ रिफ्लेक्शन वगैरह दिखने लगता है। तो इसी फेनोमेनन को मिराज बोलते हैं। तो ये असलियत में पानी नहीं होता, एक भ्रम होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मुकेश का जो ड्रीम है इसको एक मिराज बोला गया है, मतलब एक भ्रम की तरह बोला गया है। क्यों? क्योंकि मुकेश जो है वो फिरोजाबाद में रहता है, फिरोजाबाद के धूल भरे रास्तों में रहता है। और ये फिरोजाबाद शहर जो है ना, ये फेमस है अपने बैंगल्स यानी चूड़ियों के लिए फेमस है, ठीक है। चलिए आगे पढ़ेंगे तो समझ में आएगा क्यों यहाँ पे ऑथर ऐसा बोल रही है, क्यों उसके ड्रीम को मिराज कहा उसने, क्यों भ्रम है, मुकेश क्यों अपना ये सपना पूरा नहीं कर सकता है। देखिए फिरोजाबाद में क्या होता है कि हर दूसरा फैमिली बैंगल मेकिंग बिजनेस में इंगेज्ड है, सब हर दूसरा फैमिली चूड़ी बनाता है, ठीक है। India का जो ग्लास ब्लोइंग इंडस्ट्री है का, मतलब उसका सेंटर है ये फिरोजाबाद, ठीक है। सबसे ज़्यादा चूड़ी फिरोजाबाद में बनता है। Where families have spent generations working around furnaces, welding glass, making bangles for all the women in the land it seems. मानो इस धरती पे जितने भी वुमेन हैं सबके लिए चूड़ियाँ इसी लैंड यानी इसी फिरोजाबाद से बन के आ रहा है। यहाँ पे लोग जो है कई सारे पीढ़ियों से ये काम करते हुए आ रहे हैं, ठीक है। फट्टी के भट्टी करके काम करते हैं, ग्लास को वेल्ड करते हैं और बैंगल्स बनाते हैं, ठीक है। तो मुकेश का फैमिली भी इसी में से एक था। मुकेश का फैमिली भी क्या करते थे, बैंगल्स बनाते थे।
लेकिन इन लोगों को ये बात मालूम नहीं था कि इस काम में बच्चों को इन्वॉल्व करना इलीगल है, क्योंकि ये एक चाइल्ड लेबर है, ठीक है। क्योंकि ग्लास फर्नेस में काम करना, जहाँ पे ग्लास जहाँ पे ग्लास को पिघलाया जाता है, इसका जो भट्टी होता है वहाँ पे काफ़ी हाई टेम्परेचर हो जाता है और जो रूम्स होते हैं वो काफ़ी डिंजी, सिकुड़े छोटे छोटे होते हैं, जहाँ पे ठीक से ना हवा आता है ना लाइट आता है, ठीक है। तो ऐसे जगह पे बच्चों को काम कराना काफ़ी इलीगल होता है, ठीक है। और अगर यहाँ पे लॉ लागू कर दिया जाए तो यहाँ पे मुकेश और इसके जैसे जो बीस हज़ार बच्चे हैं ये इस गर्म भट्टी से बाहर आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे ऐसे बीस हज़ार लोग काम, बीस हज़ार बच्चे काम करते हैं और ये अपना जो डे लाइट आवर्स है उसको स्लॉग करते हैं। Slog their day light hour मतलब दिन में काफ़ी मेहनत से काम करते हैं लोग। और इस भट्टी में जहाँ पे लाइट नहीं है, आपको सिर्फ मतलब आग ही देखते रहना है, तो आप लगातार सिर्फ आग देखते रहेंगे ना तो आपको आँख पे काफ़ी बुरा असर पड़ता है। तो इसीलिए कई सारे बच्चे जो है वो अपने आँखों का ब्राइटनेस, रोशनी खो देते हैं, समझ रहे, अंधे हो जाते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है, Mukesh's eyes beams as he volunteers to take me home which he proudly says is being rebuilt. Mukesh बोलता है ऑथर को कि चलिए हम आपको घर दिखाते हैं अपना। और ये बोलता, ये जब बोलता है ना तो उसके आँख में चमक दिखता है और बोलता है कि मेरा घर अभी अभी नया बना है, वापस रिपेयर करके बनाया हुआ है, चलिए हम आपको घर दिखाते हैं, ठीक है। तो ऑथर और मुकेश दोनों चलते हुए जा रहे हैं। Stinking lanes choked with garbage, जो गली से जा रहे हैं वो गार्बेज से एकदम चोक भर चुका है, काफ़ी गंद आ रहा है वहाँ पे कचरे का, ठीक है। ये लोग ऐसे ऐसे घर को क्रॉस करते हैं जो कि मानो एक होवल विथ क्रम्बलिंग वॉल्स, एक मानो मत टेम्प्रोरी स्ट्रक्चर है, झोपड़ी की तरह है जिसका वॉल्स क्रम्बल कर रहा है, अब लगभग टूटने ही वाला है, हिल डुल रहा है। वोबली डोर्स, दरवाज़ा मतलब एक बार बंद कीजिएगा तो वो कांपने लगेगा, ठीक है, कोई खिड़की नहीं है। ऐसे ऐसे घर को ये लोग क्रॉस करते हैं और इन सभी घरों में क्राउडेड है with families of humans and animals. लोग भी रह रहे हैं, ह्यूमन बींग्स भी रह रहे हैं और एनिमल्स भी रह रहे हैं एक साथ, ठीक है, को एग्जिस्ट कर रहे हैं इन अ प्रीमिवल स्टेट। मानो लग रहा है कि ये हम एंशियंट टाइम में आ गए हैं, काफ़ी पुराने ज़माने में लोग इतना कष्ट कट कर रहते थे, वैसा ही सीन कुछ देखने को मिल रहा है, समझ रहे। तो Mukesh stops at the door of one such house. तो ऐसे ही एक घर के दरवाजे के आगे मुकेश रुकता है। Bangs a wobbly iron door with his foot, अपने पैरों से लात मार के दरवाज़ा खोलता है। तो ये लोग अंदर जाते हैं तो देखते हैं ये हाफ बिल्ड शैक है, ठीक है, आधा बना हुआ एक झोपड़ी है। इन वन पार्ट ऑफ इस झोपड़ी के अंदर thatched with a dead grass is a firewood stove, एक चूल्हा है, ठीक है, पुआल उआल देके बना हुआ है। उस चूल्हे के ऊपर चढ़ा हुआ है एक सिजलिंग स्पिनाच लीव्स, मतलब आ, पालक का कुछ सब्जी उब्जी बन रहा है उसमें, ठीक है, एक बर्तन में इसका मतलब उबलने का आवाज़ आ रहा है, ठीक है। और ग्राउंड पर रखा हुआ है एक बहुत बड़ा एल्यूमिनियम प्लेट, इस एल्यूमिनियम प्लेट में कटे हुए सब्जी रखे हुए हैं, ठीक है।
तो खाना बन रहा है बोलने का बात है, तो खाना बना कौन रही है? एक फ्रेल मतलब वीक यंग वुमेन, एक काफ़ी जवान सी औरत, ठीक है, छोटी उम्र वाली औरत और काफ़ी दुबली पतली सी, वो खाना बना रही है, ठीक है, फॉर द होल फैमिली, अकेले बना रही है, इवनिंग मील मतलब रात का खाना बना रही है, ठीक है। Through eyes filled with smoke she smiles, उसके और वो चूल्हा में बना रही है तो काफ़ी धुआँ हो रहा है वहाँ पे, स्मोक से मानो उसका आँख भर गया हो, ठीक है, आँख में पानी आ गया हो, वैसे आंखों से ही वो स्माइल करती है, ठीक है। तो ये फ्रेल यंग वुमेन है कौन? तो ये है she is the wife of Mukesh elder brother, Mukesh का बड़ा भैया का बीवी है, मतलब ये मुकेश का भाभी है, समझे कि नहीं। उम्र में तो ज़्यादा बड़ी नहीं लग रही है, लेकिन अभी से वो एक बहू का दर्जा संभाल रही है, डॉटर इन लॉ है वो उस घर की, ठीक है। और तीन मर्दों का ख्याल वो रखती है, एक तो उसके पति हो गए, एक मुकेश हो गया और एक उनके पिताजी, ठीक है, मतलब मुकेश के पिताजी, ये लोग हैं घर में। तो ये तीन मर्दों का खाना मतलब उनको देख रेख करती है, ठीक है। When the older man enters, जब ये ओल्डर मैन यानी मुकेश के पापा जब घर में आते हैं, उस रूम में आते हैं, तो ये जो औरत है यंग वुमेन, ठीक है, फ्रेल यंग वुमेन, ये तुरंत ही क्या करती है, उस टूटे हुए वॉल के पीछे जाके छिप जाती है और अपना पल्लू जो है वो अपने सिर पे लाती है, चेहरे पल्लू से चेहरे को ढक लेती है। क्योंकि यहाँ पे कस्टम है, कस्टम समझ रहे, ट्रेडिशन है कि डॉटर इन लॉ जो है, जो बहुएं होती हैं, उनको मेल एल्डर्स के सामने अपना फेस को घूंघट में ढकना होता है, समझ रहे हैं, ये यहाँ का कस्टम है। In this case the elder is an impoverished bangle maker. तो यहाँ पे अब इनके पिताजी का जिक्र किया हुआ है कि ये कैसे है, ये इम्पोवरिश्ड काफ़ी गरीब है, एक चूड़ी बनाने वाले इंसान है, ठीक है, काफ़ी लम, आ, लंबे समय से काफ़ी मेहनत किए हैं ये, पहले टेलर के रूप में काम करते थे, फिर बैंगल मेकिंग में आए, ठीक है, लेकिन काफ़ी मेहनत करने का बाद भी वो अपने घर को पूरा पूरी नहीं बना पाए, क्योंकि इनका घर अभी भी लिखा हुआ था यहाँ पे हाफ बिल्ड शैक, कहाँ गया वो, इधर कहीं पर लिखा हुआ था, ये रहा, हाफ बिल्ड था अभी भी, तो अभी भी वो घर को पूरा पूरी रिनोवेट नहीं कर पाए हैं, ठीक है। और send his two sons to school, ना अपने बच्चों को स्कूल में पढ़ा पाए, वो अपना पूरा ज़िंदगी एक ही काम कर पाए हैं, वो अपने बच्चों को ये आर्ट सिखा दिए हैं, the art of making bangle, चूड़ी कैसे बनता है ये काम सिखा दिए बच्चों को, ठीक है। अब देखिए मुकेश की जो दादी माँ है, मुकेश की ग्रैंड मदर है, वो बोलती है कि ये मुकेश का कर्म है, उसका डेस्टिनी है, यही उसके किस्मत में लिखा हुआ है, उसे यही करना पड़ेगा, ठीक है। उसकी दादी माँ ने देखा है कि उनका खुद का हस्बैंड यानी मुकेश के जो दादाजी थे वो अंधे हो गए, इसी ग्लास बैंगल के को पॉलिश करते हुए जो डस्ट था, ये डस्ट उनके आंखों में जा के वो अंधे हो गए, ठीक है।
तो दादी माँ बोलती है कि can a God given lineage ever be broken she implies. वो बोलती है कि कि भगवान का दिया हुआ जो लीनेज है, जो काम है, ठीक है, ये हमारे पूर्वजों का दिया हुआ है, इस काम को हम तोड़ नहीं सकते, कोई हमारा घर से दूसरा काम नहीं कर सकता है, समझ रहे। हम लोग इसी में पैदा हुए हैं, born in the caste of bangle makers, हम इसी कास्ट में जब पैदा हो गए हैं तो they have seen nothing but bangles, हमने कुछ और तो देखा ही नहीं है, हमने सिर्फ चूड़ी ही देखा है। घर में हो, आंगन में हो, दूसरे घर में हो, दूसरे घर का आंगन हो, फिरोजाबाद का हर एक रास्ता हो, हर जगह हमने क्या देखा है, सिर्फ बैंगल्स ही देखा है। तो हमें क्या करना है, बैंगल्स ही बनाना है। बात अगर समझ रहे हैं। इसीलिए यहाँ पे जो स्टार्टिंग में लिखा हुआ था कि मुकेश का जो ड्रीम है मोटर मैकेनिक बनने का, ये सिर्फ एक मिराज है, एक भ्रम है, क्योंकि वो ये छोड़ के कुछ और कर ही नहीं पाएगा। आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। स्पाइरल्स ऑफ बैंगल्स, अलग अलग टाइप के जो बैंगल्स है, सनी गोल्ड हो गया, पैडी ग्रीन कलर का, रॉयल ब्लू कलर का, pink, purple, every colour born out of the seven colours of rainbow. Rainbow में सात कलर होते हैं वेबग्योर, ठीक है, उसके सातों कलर को मिला के जितना भी कलर बन सकता है उन सब रंगों के चूड़ियाँ यहाँ पे ढेरों में पड़े हुए हैं, अनकेम्प्ड यार्ड्स में, ठीक है, जो आंगन में काफ़ी गंदा सा आंगन है उसमें पड़े हुए हैं। फिर यही चूड़ियों को उठा के फोर व्हील्ड हैंड कार्ट जो ठेला है उस पर रख दिया जाता है और इस ठेले को यंग मैन पुश करते हुए टाउन के सिकरे हुए गलियों में ले जाते हैं और बेचते हैं, ठीक है। एंड इन डार्क हटमेंट्स, और घरों में जो अंधकार से घर झोपड़ी, अंधकार अंधकार जो झोपड़ी है, उस झोपड़ी के अंदर क्या होता है, next to lines of flames of flickering oil flames sit boys and girls with their fathers and mothers welding pieces of coloured glass into circles of bangles. देखिए लिखा हुआ है कि लाइन से जो बच्चे हैं, चाहे वो लड़का हो या फिर लड़की हो, लाइन से सब बैठ जाते हैं अपने मम्मी पापा के साथ, ठीक है, और उनके सामने क्या है, flames of flickering oil lamps, जो ऑयल का लैंप होता है डिबिया, ठीक है, वो रखा हुआ है उनके सामने, ठीक है। और ये इस डिबिये में क्या कर रहे हैं, कलर्ड ग्लास को वेल्ड कर रहे हैं इनटू सर्कल्स ऑफ बैंगल्स, गोल गोल चूड़ियाँ बना रहे हैं, समझ रहे हैं। तो अंधकार झोपड़ी में आप सिर्फ डिबिया के सामने बैठ के ग्लास को वेल्ड कर रहे हैं, जो कि काफ़ी शार्प लाइट देता है आपके आंखों को। तो इससे क्या होता है कि ये जो बच्चे हैं ये काफ़ी मतलब कम उम्र में ही रोशनी खो देते हैं आंखों का, अंधे हो जाते हैं, ठीक है। इनका जो आँख है वो ज़्यादा एडजस्ट हो गया है डार्क में, ये अंधेरे में ज़्यादा अच्छा देख पाते हैं लाइट के मुकाबले। अगर इनको दिन में बाहर निकाल दिया जाए तो इनको थोड़ा देखने में प्रॉब्लम होगा। ये तो आप भी ऑब्जर्व किए होंगे कि जब आप हॉल से बाहर निकलते हैं या फिर अचानक हॉल में जाते हैं तो आपको थोड़ा टाइम लगता है एडजस्ट होने में, तब आपको दिखने लगता है, ठीक है। फिर आगे देखिए, दैट इज़ वाई, यही कारण है कि ये लोग एडल्ट होने से पहले ही अपना आई साइट लूज कर देते हैं, समझे।
अब एक और लड़की है जिसका नाम है सविता, एक यंग गर्ल है जो कि ड्रैब पिंक ड्रेस पहनी हुई है। ड्रैब यानी जिसमें कोई ब्राइटनेस नहीं हो, रंग झड़ गया है, वैसे पिंक ड्रेस पहनी हुई है, ठीक है। वो एक एल्डरली वुमन के बगल में बैठी हुई है और क्या कर रही है, shouldering pieces of glass, glass को जोड़ रही है, ठीक है। और उसके हाथ इतने तेज चल रहे हैं मानो मशीन की तरह काम कर रहे हैं, मशीन के किसी एक पार्ट की तरह उसके हाथ इतने तेज चल रहे हैं। I wonder if she knows the sanctity of the bangles she helps make, she helps make. वो जो बना रही है, क्या बना रही है, चूड़ियाँ बना रही है। तो हमारी जो ऑथर है एनी जंग, वो सोचती है कि क्या इसे पता है कि जो ये चूड़ियाँ बना रही है वो कितना सैंक्ट, मतलब कितना प्योर है, ठीक है, कितना मतलब पवित्र माना जाता है इस चूड़ी, इन चूड़ियों को। क्योंकि चूड़ियाँ बैंगल जो है वो क्या सिंबलाइज करते हैं, ये किसी भी इंडियन वुमेन का सुहाग होता है, ठीक है, काफ़ी शुभ माना जाता है, ऑस्पिशियसनेस इन मैरिज, ठीक है। It will dawn on her suddenly one day, एक दिन अचानक उसे ये बात समझ में आएगा जब उसके सिर के ऊपर लाल रंग का दुपट्टा रख, मतलब क्या बोलते हैं उसको, घूंघट रख दिया जाएगा, ठीक है, और जब उसके हाथों में मेहंदी लगाई जाएंगी, ठीक है, और जब उसके हाथों में ये लाल लाल चूड़ियाँ डाली जाएंगी, तब उसे ये पता चलेगा कि ये चूड़ियों का महत्व क्या है, ठीक है। तब वो क्या बन जाएगी, एक बहू बन जाएगी, दुल्हन बन जाएगी, ठीक है। Like the old woman beside her who became one many years ago, ठीक उसी औरत की तरह जिसके बगल में वो बैठी हुई है, और ये औरत भी कई साल पहले एक बहू मतलब एक दुल्हन बनी होगी, ठीक है। She still has bangles on her wrist but no light in her eyes. वो जो एल्डरली वुमेन बैठी हुई है, ओल्ड वुमेन, उसके उनके हाथों में भी चूड़ियाँ है, लेकिन उनके आंखों में कोई चमक नहीं है। वो औरत बोलती है कि एक वक्त से भर खाना भी नहीं खाया, मतलब एक कोई ऐसा टाइम नहीं मिला है इनको कि भर पेट खाना खाया है, वो रोज़ इनको थोड़ा कम ही खाना खा के सोना पड़ता है, ठीक है। ऐसे आवाज़ में बोलती है, उनका आवाज़ में कोई खुशी नहीं है। She, uh, she has not enjoyed even a full one full meal in her entire life, इसी को ट्रांसलेट करके यहाँ पे लिखा हुआ है। That's what she has reaped, यही उन्होंने पूरा जीवन में पाया है। और उनके जो हस्बैंड है, ओल्ड मैन है, काफ़ी बड़े बड़े दाढ़ी है उनके, वो बोलते हैं कि I know nothing except bangles, मुझे तो चूड़ी छोड़कर और कुछ मालूम ही नहीं है, ठीक है। All I have done is making a house for the family to live in. काफ़ी प्राउडली बोलते हैं कि मैंने तो अपने जीवन में एक बड़ा काम कर दिया है। वो बड़ा काम क्या है, मैंने अपने परिवार के लिए घर बना दिया है, ठीक है। उसके पति को सुन के तो ऐसा लगता है कि मानो आ, उसने कुछ ऐसा चीज़ अचीव कर लिया है जो काफ़ी लोग अपने जीवन भर में भी नहीं कर पाते हैं। वो चीज़ क्या है, अपने घर के ऊपर एक छत पाना। ये सच बात में, सच मायने में भी ये आ, सही बात है कि, कि आ, सिर के ऊपर छत होना काफ़ी बड़ा बात माना जाता है इन जैसे गरीबों के लिए, ठीक है।
The cry of not having money to do anything except carry on the business of making bangles, not even enough to eat, rings in every home. ये जो चीख है, ये जो रोना है कि हमारे पास तो पैसा ही नहीं है कि हम कुछ हम और बिजनेस स्टार्ट कर पाए, हमारे पास सिर्फ इतना ही रिसोर्सेज है कि हम सिर्फ चूड़ी बना सकते हैं, ठीक है। ये चीख हर घर में सुनाई पड़ता है, सबका सब घर में यही रोना है, ठीक है, कि हम तो कुछ और कर ही नहीं सकते, हमारे पास पैसा ही नहीं है, ठीक है। तो इसलिए लोग क्या कर रहे हैं, चूड़ी बना रहे हैं। यंग मैन हो या फिर बूढ़े लोग हो, ठीक है, सब लोग एक ही echo the lament of their elders, जो बड़े रोते आए हैं वही यंग मैन भी आज के डेट में रो रहे हैं, ठीक है। जो इनका एक्सक्यूज़ था वही एक्सक्यूज़ इनका भी है। Little has moved with time, वक्त के साथ काफ़ी कम चीज़ चेंज हुआ है ऐसा लग रहा है, ठीक है। फिरोजाबाद में जब आप ऐसे मेहनत करें, ऐसे टॉयल करें जैसे कि माइंड नम हो जाए, इतना मेहनत करें कि दिमाग सुन पड़ जाए, इनका सारा जो इनिशिएटिव है और जो एबिलिटी टू ड्रीम है वो सब खत्म हो चुका है। इस लाइन को वापस देखिए, years of mind numbing toil, इतना ऐसे मेहनत करना मानो दिमाग सुन पड़ जाए, ठीक है। इतना मेहनत करने के बाद कोई इनके अंदर नया करने का कोई एनर्जी नहीं है और इनको कुछ नया सपना देखने का भी कोई क्षमता नहीं है, क्योंकि ये लोग सुबह उठते हैं, चूड़ी बनाते हैं, रात को इतना थक जाते हैं, आधा पेट खाना खा के सो जाते हैं। दिन पर दिन ये लोग क्या हो रहा है, डिटोरिएट हो रहे हैं, इनका शारीरिक और मानसिक क्षमता जो है वो ख़त्म हो रहा है, ठीक है। तो ये लोग कहाँ से कोई नया इनिशिएटिव लेंगे, कहाँ से नया एनर्जी के साथ कोई नया काम या फिर नया सपना देखेंगे, ऐसा कुछ सीन ही नहीं है यहाँ पे, समझ रहे हैं। फिर आगे देखिए, राइटर यहाँ पे इनको एक एडवाइस देती है कि आप लोग एक कोऑपरेटिव क्यों नहीं बना लेते हैं। कोऑपरेटिव आपको क्लास टेन में पढ़ाए थे इकोनॉमिक्स में, ठीक है। मतलब कुछ लोग हैं वो अकेले अकेले चूड़ी बना रहे हैं, क्या करेंगे अब सब मिल के चूड़ी बनाएंगे ताकि जो जब ये लोग बेचने जाएंगे तो इनको अच्छा भाव में आ, सामान मिलेगा। रॉ मटेरियल भी जब खरीदेंगे तो ज़्यादा रॉ मटेरियल चाहिए होगा, कम दाम में रॉ मटेरियल आएगा, ज़्यादा दाम में सामान बिकेगा, ठीक है। तो ये कुछ फ़ायदा मिलेगा कोऑपरेटिव का। ऑथर जो है ये बात बोलती है कुछ ग्रुप ऑफ यंग मैन को, ठीक है, जो लोग vicious circle of middle man के चक्कर में पड़ चुके हैं, मतलब मिडिल मैन के चक्कर में पड़ चुके हैं। ये लोग अपना सामान मिडिल मैन को देते हैं पहले अकेले, ठीक है, एक साथ मिलके तो नहीं, ये अकेले एक मिडिल मैन को देता है, वो मिडिल मैन जाकर बाजार में बेचता है, ठीक है। फिर ये दूसरा किसी मिडिल मैन को देता है, ये जाकर बाजार में बेचता है। तो इन सबसे इनका इनकम काफ़ी कम हो गया है, ठीक है। तो इनके पिताजी भी और आ, दादा भी, परदादा भी, ये लोग भी इसी मिडिल मैन के चक्कर में पड़ के बर्बाद हो गए। तो ये यंग मैन भी ऐसे ही बर्बाद हो रहे हैं। तो इनको बचाने के लिए राइटर जो है उनको एडवाइस देती है कि आप लोग कोऑपरेटिव क्यों नहीं बना लेते। तो ये यंग मैन जवाब देते हैं कि अगर हम लोग ऑर्गेनाइज हो भी जाए कोऑपरेटिव में तो हम ही लोग होंगे जो पुलिस के द्वारा मारे जाएंगे, पीटे जाएंगे, ठीक है, भगाए जाएंगे और हम ही को जेल में बंद किया जाएगा, कुछ ना कुछ इलीगल चार्ज लगा के हम पे, ठीक है। देसे there is no leader among them, उनके बीच में कोई ऐसा इंसान नहीं है जो लीडर का भूमिका निभा पाए, कोई ऐसा नहीं है जो उनको ये चीज़ दिखा पाए कि अरे आप चोरी नहीं सिर्फ बहुत चीज़ कर सकते हो। चीज़ों को दूसरे तरीके से देखने का किसी के पास क्षमता नहीं है, ठीक है। देयर फादर्स भी उतने ही थके हुए हैं जितने कि ये यंग मैन थके हुए हैं, ठीक है।
और ये लोग एंडलेसली लगातार ये लोग इसी चीज़ में बात करते रहते हैं। अगर आप ऐसे चार अगर बूढ़े लोगों के पास अगर आप बैठ जाए या फिर चार जवान लोगों के पास अगर आप बैठ जाए तो आपको सिर्फ एक ही बात सुनने को मिलेगा, वो होगा गरीबी का, ग्रीड का, इनजस्टिस का, ठीक है, अपैथी का, यही सब सिर्फ दुख पीड़ा लोग रोते रहेंगे, ठीक है। तो इन लोगों का बात सुनने का बाद आपको दो टाइप का वर्ल्ड देखने को मिलता है। एक वर्ल्ड है ऐसे फैमिलियों का जो कि poverty में और अपने कास्ट में, ठीक है, बैंगल मेकिंग कास्ट में फंस के रह चुके हैं। और दूसरा वर्ल्ड है इन साहूकार, मिडलमैन, पुलिसमैन लोगों का, कीपर्स ऑफ लॉ लोगों का, ब्यूरोक्रेट्स लोगों का, पॉलिटिशियन लोगों का, जो लोग सारा मलाई खा रहे हैं और ये लोग काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हैं, समझ रहे हैं। तो ये दो टाइप का वर्ल्ड देखने को मिलता है। तो ये दोनों ही जो वर्ल्ड है ना, दोनों मिल के सबसे ज़्यादा डैमेज किसको किए हैं, बच्चों को डैमेज किए हैं। बच्चे के ऊपर इतना बोझ डाल दिया कि बच्चा इस बोझ को हटा नहीं पा रहा है। और जब तक बच्चे को ये बात समझ में आता है कि हम कुछ गलत काम कर रहे हैं, सब क्या कर रहे हैं, इसके अलावा हम पढ़ सकते थे, कुछ और काम कर सकते थे, कुछ स्किल सीख सकते थे, ठीक है, तब तक काफ़ी लेट हो जाता है। जब तक बच्चे को ये बात रियलाइज़ होता है तब तक काफ़ी लेट हो जाता है, क्योंकि वो भी इस बात को उतना एक्सेप्ट कर चुका है जैसे कि उसके पिताजी एक्सेप्ट कर लिए थे, समझ रहे। कुछ नया चीज़ करना, टू डू एनीथिंग एल्स, इसका मतलब होगा कि आप यहाँ पे अलग कर रहे हैं, आप में आप हिम्मत दिखा रहे हैं। और हिम्मत दिखाना is not part of his growing up. उसको कभी सिखाया ही नहीं गया कि हिम्मत कैसे दिखाया जाता है, ठीक है, कुछ नया कैसे किया जाता है। तो जब ऑथर मुकेश से बात करती है और मुकेश में ये फ्लैश हल्का सा हिम्मत दिखता है कि मुकेश जब बोलता है कि मुझे मोटर मैकेनिक बनना है, तो ऑथर जो है वो काफ़ी खुश हो जाती है, ठीक है, चलो कोई तो है जिसमें थोड़ा सा ही सही एक इच्छा तो है कि एक कुछ अलग किया जाए, ठीक है। मुकेश बोलता है कि वो गराज जाएगा, सीखेगा, ठीक है। तो राइटर बोलती है मुकेश को कि गराज तो काफ़ी दूर है, तो मुकेश इसका जवाब देता है कि मैं चल के चला जाऊंगा, ही इंसिस्ट, ठीक है। Do you also dream of flying a plane? Author उससे पूछती है कि क्या आपको प्लेन फ्लाई कर, एरोप्लेन उड़ाने का भी मन है क्या? तो सडनली मुकेश काफ़ी साइलेंट हो जाता है, बोलता है कि नहीं, मुझे एरोप्लेन फ्लाई उड़ाने का, हवा में उड़ने का कोई शौक नहीं है, ठीक है। ज़मीन पर देखते हुए वो बोलता है। In his small murmur there is an embarrassment, वो काफ़ी एम्बेरसमेंट फील करता है मुकेश, ठीक है। That has not yet turn into regret, लेकिन इस बात का खुशी है, भले ही वो शर्मिंदा है अपने गरीबी को लेकर, लेकिन वो रिग्रेट, फिरोजाबाद के जो यंग मैन है और जो ओल्ड मैन है उनकी तरह अफसोस तो नहीं कर रहे हैं, बैठ कर रो तो नहीं रहे, ठीक है। अभी एम्बेरसमेंट है, बस वो शर्मिंदा है। इसके अंदर, मुकेश के अंदर अभी भी ये चाह है कि ये कुछ अलग करे, लेकिन ये यंग मैन और ये ओल्ड मैन तो इनके अंदर तो ये चाह मर चुका है, ठीक है। ही इज़ कंटेंट यानी satisfied to dream of cars that he sees hurtling down the streets of his town. Mukesh काफ़ी सेटिस्फाइड है कार्स को ही, कार्स का ही सपना देखकर, ठीक है। और वैसे भी फिरोजाबाद के जो, फिरोजाबाद जो जगह है यहाँ पे काफ़ी कम एरोप्लेन उड़ाए जाते हैं, ठीक है। ऊपर वो ज़्यादा एरोप्लेन उड़ता ही नहीं है, इसलिए मुकेश कभी देखा ही नहीं है कि एरोप्लेन बोल के भी कोई चीज़ होता है, इसलिए वो कार का ही ड्रीम करके सेटिस्फाइड है, ठीक है।
इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है तो क्वेश्चन आंसर आपको अलग से मेरे वेबसाइट पे मिल जाएगा, ठीक है। आप सिंपल में गूगल में सर्च कर दीजिएगा lost spring import class twelve important question by CBSE guidance, कुछ भी लिखेगा बाई CBSE Guidance लिख के सर्च कर दीजिएगा, आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए इसी के साथ ये स्टोरी एंड हो गया। उम्मीद करते हैं आपको ये स्टोरी पसंद आया होगा। काफ़ी अच्छा स्टोरी था, दो चीज़, और काफ़ी चीज़ सीखने को भी मिला होगा। वीडियो अच्छा लगा तो जरूर एक लाइक कर दीजिए, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ठीक है। और कुछ मन में डाउट, कन्फ्यूजन, कुछ भी बात बोलना हो तो आप कमेंट करके भी बता सकते हैं, ठीक है। हम कोशिश करेंगे उसका रिप्लाई देने का। चलिए एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.